Hi friends, मैं pavinderkhari. फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम बिदर्शन हजारिका जी की वीडियो रिकमेंडेशन है, जिस गेम के ऊपर उन्होंने मुझसे वीडियो बनाने के लिए कहा है। फ्रेंड्स, वो खेली गई थी सन 2023 में Romanian Championship. खेलने वाले दोनों खिलाड़ी रोमेनिया से थे, Gergely Szabo versus Nicodim Cosmin and something like that. आगे भी कुछ है। खैर, मैं शुरू करता हूँ गेम को। यहाँ Gergely Szabo ने ई फोर के साथ शुरू किया, कारोकान डिफेंस यानी सी सिक्स का रिप्लाई यहाँ निकोडिम ने दिया। Then हुआ D four, D five, E five, advance variation. Bishop आया एफ फाइव स्क्वायर पर, देन एच फोर। वैसे यूजुअली क्या होता है, या तो नाइट बाहर निकलता है या बिशप बाहर निकलता है एक्सचेंज करने के लिए। कोई बात नहीं, ब्लैक ने भी एच वन आगे पुश कर दिया। बिशप आया डी थ्री स्क्वायर पर, bishop exchange asking, bishop takes D three, queen takes D three, then हुआ queen A five check. Check से बचने के लिए नाइट को बीच में लगाया डी टू स्क्वायर पर। E six, knight at G goes to F three, knight H six, castle by black, knight F five, बिल्कुल सही पोजिशनिंग है। सी फोर, मेरे जैसा सेफ खिलाड़ी सिर्फ एक कदम पौना आगे पुश करके खुश रहता है। बिशप आया ई सेवन स्क्वायर पर, देन हुआ जी थ्री और इसके बाद सीधा सीधा यहाँ कैसल आया ब्लैक का। खैर बी थ्री हुआ, देन रुक आया डी एट स्क्वायर पर, रुक डी वन, ये भी ठीक है, लेकिन सी फाइव। मटेरियल एक्शंस को थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड करते हुए स्पेशली आप यहाँ देख सकते हैं कि किस तरह से होगा, यही हुआ भी था। D takes C five, queen takes C five होने के बाद आप यहाँ देखेंगे कि क्या हो चुका है लगभग गेम में। तो क्या करना चाहिए, देखिए प्रॉब्लम एक और भी है, सिर्फ रुक क्वीन के सामने नहीं है, प्रॉब्लम यहाँ इस एफ टू पॉन का पिन होना भी है, तो ये भी एक बहुत बड़ा इशू है। Solution king G two minimising the loss, मेरे ख्याल से इससे अच्छी ऑप्शन नहीं हो सकती थी। लेकिन यहाँ ज़ाबो को लगा कि नहीं, इससे अच्छी ऑप्शन है, उन्होंने यहाँ नाइट को एफ वन स्क्वायर पर प्लेस किया। चलिए, आपने यहाँ जी थ्री पॉन को तो डिफेंड कर लिया है, लेकिन अब क्या करें, इस रुक को क्वीन के सामने रखा हुआ है, ये प्रॉब्लम है। और देखिए रुक के साथ इश्यूज हो सकते हैं। डी टेक सी फोर, अब हम लोग क्या करेंगे, हम अपना अटैक रुक पर वापस रखेंगे और डिफेंस रखेंगे, सॉरी क्वीन सी टू ही करेंगे या क्वीन ई टू करेंगे, इससे ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते। Rook takes D one, queen takes D one, और उसके बाद चलिए फर्दर कर लेते हैं। और उसके बाद हाँ, ब्लैक की प्रॉब्लम है कि नाइट डेवलप नहीं है, नाइट सी सिक्स कर लेंगे। फिर इस तरह से कुछ गेम आगे बढ़ सकती है। एक पॉन का विन होता है यहाँ पर ब्लैक को, लेकिन यहाँ सरप्राइजिंगली ज़ाबो ने कुछ अजीबो गरीब मूव चला। उन्होंने यहाँ किया queen takes D eight check के साथ, bishop takes D eight, rook takes D eight check, queen sacrifice की, बदले में रुक और बिशप मिला है। बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन तो नहीं है, खैर थोड़ा सा किंग हेल्पलेस होता हुआ नजर आ रहा है ब्लैक का। किंग आया एच सेवन स्क्वायर पर, और फ्रेंड्स अब यहाँ मूव है वाइट का। देखिए दो मूव मुझे नज़र आ रहे हैं। सबसे पहला तो एक चेक दो आप, उसके बाद किंग सेफ हो जाएगा। आगे भी मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा है।
दूसरा बी टेक सी फोर का नज़र आ रहा है। यहाँ से अगर ये गेम आगे बढ़ेगी तो किंग ऑब्वियस है बढ़ेगा ही बढ़ेगा आगे। ब्लैक के साथ इशू है कि ये रुक और नाइट आराम से डेवलप नहीं हो सकते, ये भी एक सीरियस ही प्रॉब्लम है। नाइट ई थ्री, खैर चलिए गेम पर चलते हैं। यहाँ खेला गया नाइट ई थ्री डायरेक्टली। यहाँ पॉन एक्सचेंज के बारे में बाद में देखा जाएगा, गेम लगभग कुछ इसी तरह से थी। मटेरियल एक्सचेंज यानी कि नाइट एक्स नाइट होता है तो बिशप सीधा सीधा डेवलप होता है, क्वीन पर अटैक बनेगा, वो भी एक इशू रहेगा। खैर यहाँ खेला गया अब क्वीन ए फाइव, पहले क्वीन को हटाया गया और अब मेरे ख्याल से सारा स्टेज सेट है। दो नाइट किस तरह से आतंक मचाएंगे इस गेम में देखिएगा। Knight G five check, king आया जी सिक्स स्क्वायर पर, और अगर यहाँ देखा जाए तो ब्लैक का किंग स्टेलमेटेड कंडीशन में ऑलमोस्ट। बचाव क्या है? बचाव है कि नहीं, बचाव नहीं, अटैक क्या है? अटैक है किसी तरह से वाइट यहाँ एक चेक दे दे, नाइट जी टू, उसी चीज़ का इंतजाम किया। अगले मूव में यहाँ चेक देने की तैयारी है। अब कोई ना कोई एस्केपिंग स्क्वायर चाहिए, ज़्यादातर स्क्वायर्स पर ब्लैक के अपने ही पीसेस रखे हुए हैं। अब मूव क्या किया जा सकता है? मूव किया जा सकता है नाइट। नाइट मेरे ख्याल से एच सिक्स स्क्वायर पर नेगेटिव पोजीशन है वैसे, एच सिक्स स्क्वायर पर जा सकता है। अगर यहाँ से ही गेम आगे बढ़ती है तो अगले मूव में जैसे ही ये चेक आएगी किंग के जाने के लिए एक स्क्वायर अवेलेबल होगा, लेकिन रुक एफ एट पहले किया जा सकता है। Queen takes E five then rook B, नहीं नहीं मज़ा नहीं आ रहा, ये तो एक ऑप्शन थी यहाँ पर, लेकिन जो गेम में खेला गया फ्रेंड्स वो वाकई में उसके ऐसा लगता है कि सोल्यूशन निकल सकते हैं, लेकिन वाइट ने निकलने ही नहीं दिए। नया खेला गया knight takes G three, black ने कहा कि ठीक है थोड़ा बहुत मटेरियल है वापस दे देता हूँ, कुछ चेक चुक देकर। अच्छा क्वीन का अटैक यहाँ रुक तक भी है, ये भी एक इशू ध्यान में रखने वाला है, बहुत स्ट्रांग है। लेकिन यहाँ चेक तो देनी थी, knight F four check, king आया एफ फाइव स्क्वायर पर, वाइट का पॉन हैंगिंग, मतलब इसको तो लेना आसान नहीं होगा, और क्वीन का अटैक रुक तक जा ही रहा है। नाइट एक्स एफ सेवन, रुक पर डिफेंस हो गया। चलिए अब क्या करें, यहाँ ब्लैक क्यों नहीं अपने नाइट को बचा लेता है। यहाँ किया जा सकता था knight E two check, knight takes E two होता है, then queen E one check होगा, किंग को हटाना पड़ेगा, क्वीन टेक्स ई टू हो जाएगा। मतलब जब भी आप प्रॉब्लम में फंसो तो ज़्यादा बेहतर है कि थोड़ा बहुत मटेरियल एक्सचेंज करो। लेकिन ब्लैक के साथ प्रॉब्लम है कि वो किसी भी तरह से अपने नाइट और रुक को डेवलप नहीं कर पा रहा है, वाइट करने नहीं दे रहा उसको। फिर यहाँ खेला गया क्वीन सी थ्री, यहाँ रुक पर अटैक बना, प्रेशर तो बनाकर रखना ही है। रुक पर अटैक बनने के साथ साथ आप यहाँ इस नाइट को भी नहीं ले सकते क्योंकि आपको यहाँ पर एक चेक भी मिलती है साथ साथ। Then king G two, कहा कि आपके अंदर अगर हिम्मत है तो रुक को ले। फ्रेंड्स जस्ट गेम को एक्सप्लेनेशन, मतलब गेम को समझने भर के लिए मैं अब दिखाना चाहूँगा कि अगर यहाँ पर क्वीन टेक्स ए वन के लिए ब्लैक जाता है तो क्या ऑप्शंस खुलती है। नाइट डी सिक्स चेक कितने लोगों को नजर आ गया, ठीक है। किंग कहाँ जाएगा, किंग टेक्स ई फाइव ही होगा, दूसरा कोई मूव ठीक नहीं होगा। देन उसके बाद किया जा सकता है नाइट टेक्स ई फोर, फिर चेक, और किंग डी फाइव से आगे नहीं निकल पाएगा। कौन से स्क्वायर्स अवेलेबल हैं, एफ फाइव या फिर ई फोर। और अगर यहाँ से गेम आगे बढ़ेगी रुक एफ एट चेक होगा, किंग अब यहाँ ई फोर स्क्वायर पर भी जा सकता है। उसके बाद किस किस तरह की चेक आएंगे वो भी देखनी होगी। और किंग कहाँ जा, अच्छा किंग यहाँ जी फोर स्क्वायर पर जाएगा। अगर यहाँ किंग जी फोर स्क्वायर पर जाता है तो ये गेम चेकमेट तक पहुँच जाती है। कैसे, एफ थ्री चेक होगा, नाइट को लेने की जरूरत नहीं है, किंग धकेल दिया जाएगा कहाँ पर, एच फोर स्क्वायर पर, फिर नाइट से चेक आएगी, बिशप कहीं जाने नहीं देगा इसको, तो यहाँ पर ये हो जाएगी चेकमेट। फ्रेंड्स लेकिन इसमें एक बचाव भी है, अगर यहाँ चेकमेट से इस गेम को बचाना है तो यहाँ बस क्वीन को सेक्रीफाइस करके बचाया जा सकता है। पहला तरीका सिंपल है, क्वीन एफ सिक्स कर दो और क्वीन सेक्रीफाइस करके चेकमेट थोड़ी देर के लिए बचा लो। क्वीन तो मिल ही चुकी है, लेकिन बाकी कुछ मटेरियल वाइट यहाँ बहुत बड़ी लीड में हो चुका होगा। देन नाइट से चेक दे देंगे, king E five whatever it is. चलिए जरा फ्रॉम here एक और ऑप्शन है, अगर यहाँ ब्लैक डिसाइड करे कि वो अपने किंग को ई फोर स्क्वायर पर लाएगा तो क्या होगा, तो भी एफ थ्री चेक होगा, किंग को डी फोर स्क्वायर पर ही जाना होगा, then bishop B two check for king, queen and king. और फ्रेंड्स कितने लोगों ने यहाँ इस क्वीन यानी रुक जब सेक्रीफाइस किया था तो इस क्वीन ट्रैप को देखकर समझ गए थे, मेरे ख्याल से बहुत कम लोग होंगे, मैं तो हूँ ही नहीं उनमें से। खैर यहाँ तो चलिए क्या करें, सी टेक्स बी थ्री, उसके बाद ये क्वीन प्रमोशन, रुक तो लिया नहीं जा सकता, ये बात तो क्लियर है, ये बात निकोडिम को भी समझ में आ गई। उन्होंने यहाँ किया नाइट ई फोर, चलिए नाइट बचा लिया, ये भी ठीक है। देन हुआ रुक एफ एट, और रुक एफ एट स्क्वायर पर आने के बाद डिस्कवर्ड चेक जैसा कुछ ज़रूर है, पॉन के साथ इशू कोई दिक्कत नहीं है। फिर दोबारा वही समझाने भर के लिए किस तरह का अटैक है, मान लेते हैं कि ब्लैक यहाँ बी पॉन को आगे पुश कर देता है तो क्या होगा, तो डिस्कवर्ड चेक तो आएगा ही आएगा। किंग कहाँ जा सकता है, यहाँ से सिर्फ और सिर्फ E five, king takes E five कर लेते हैं। किंग टेक्स ई फाइव होने के बाद नाइट जी सिक्स चेक होगा। अब किंग कहाँ जाएगा, किंग के जाने के लिए कौन सा स्क्वायर अवेलेबल है, आ, बिल्कुल D five D six what, अच्छा डी सिक्स तो होगा नहीं, डी फाइव ही होगा, लेकिन डी सिक्स करना पड़ेगा। नाइट ई सेवन चेक होगा, अब किंग के जाने के लिए सिर्फ ये दो स्क्वायर बचेंगे, D six either C five, लेकिन उसके बाद यहाँ वाइट का एक नाइट फोक लगा रहा होगा, इसको कैसे बचाएंगे।
जरा गेम पर चलते हैं दोबारा। खैर ये सब तो ब्लैक ने यहाँ नहीं किया, यहाँ खेला किंग जी फोर, किंग को थोड़ा साइड कर दिया, बिल्कुल सही है। बिशप आया ई थ्री स्क्वायर पर और अभी तक भी रुक नहीं बचाया फ्रेंड्स, पूरा चेकमेटिंग सीक्वेंस है। नाइट टेक्स एफ टू चुना गया friends, knight takes F two चुना तो गया, लेकिन नाइट डी फाइव, और यहाँ ये नाइट डी फाइव क्या मूव है, किस तरह से ये काम किया जाएगा। जस्ट ये नाइट सेक्रीफाइस है। ई टेक्स डी फाइव यानी नाइट सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट किया जाए तो क्या होगा, पहले खेला जाएगा नाइट एच सिक्स चेक। अब दो ऑप्शन है, नाइट को इधर यहाँ पॉन से ले लो, उसके बाद सीधा सीधा रुक आएगा एफ फोर स्क्वायर पर और ये होगी चेक, यानी कि जी टेक्स एच सिक्स, रुक एफ फोर चेक और ये मेट। पॉन यहाँ किंग को भागने नहीं देगा कहीं भी, तो क्या करना पड़ेगा, मजबूरी में किंग टेक्स एच फोर ही करना पड़ेगा। लेकिन उसके बाद फिर दोबारा वही रुक एच वन चेक। अब आप कहेंगे यार रुक एच वन चेक की ज़रूरत ही क्या है, आप अच्छा बिशप से अगर चेक देंगे तो किंग भाग जाएगा ना। खैर नाइट एक्स एच वन करना ही पड़ेगा, then rook F four check, king G five square पर जाएगा, देन रुक जी फोर चेक और डिस्कवर्ड चेक के साथ फ्रेंड्स इसे कहेंगे चेकमेट। सारे पीसेस जो अवेलेबल हैं वो लगभग किंग की हंड में तैयार रहे होंगे। फ्रेंड्स क्या कमाल की गेम खेल रहे हैं आप। Queen takes A one finally चाहिए, रुक को ले ही लिया है, लेकिन नाइट एच सिक्स चेक फिर खेला गया। किंग टेक्स एच फोर, इसके अलावा और कोई इलाज भी नहीं है। अगर फिलहाल रुक से चेक दी जाती है तो नाइट जंप करके वापस आ जाएगा, तो bishop takes F two check दिया गया, किंग वापस जी फाइव स्क्वायर पर गया और सिचुएशन वापस वही खड़ी कर ली है, बिशप ई थ्री चेक। अभी हमने देखा कि किंग नहीं आ सकता यहाँ फोर्थ रैंक पर, अदरवाइज रुक से चेकमेट हो जाएगी, तो किंग के लिए जी सिक्स स्क्वायर ही अवेलेबल है। देन नाइट से चेक आई, किंग गया एच सेवन स्क्वायर पर, नाइट एफ सेवन, और अगले मूव में इसे कहेंगे हम चेकमेट की थ्रेट। अब ब्लैक के पास समस्या ये है कि वो इस चेकमेट से बचे तो बचे कैसे, मुझे तो कोई तरीका नहीं नजर आ रहा, सिर्फ एक एक्स्ट्रा मूव मिलता है, वो कैसे, नाइट सी सिक्स। नाइट के सी सिक्स स्क्वायर पर आने के बाद आप रुक लेने के लिए जाओगे, इतनी देर में यहाँ एक नाइट भी ब्लैक को मिल चुका होगा। तो रुक, नाइट और बिशप के सामने क्या होगा, क्वीन और नाइट यहाँ ब्लैक के पास होंगे और काफ़ी सारे पॉन्स ब्लैक के पास एक्स्ट्रा होंगे, तो प्रेशर में उसके बाद यहाँ पर वाइट रहेगा। अब इतनी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में आके गेम तो ख़राब करी नहीं जाएगी। यहाँ पहले खेला गया नाइट जी फाइव चेक, किंग आया एच सिक्स स्क्वायर पर, नाइट एफ सेवन चेक। यार इसी पॉन को ले लेते ना, वो सही था, क्यों सही था भी देखिएगा। खैर मैं चलिए दिखाई देता हूँ क्योंकि गेम लगभग ऐसे ही खेली गई थी। Knight takes C six check, discovered check होगा ही होगा बिशप से, किंग को एच सेवन स्क्वायर पर जाना पड़ेगा, then knight जी फाइव होगा, किंग एच सिक्स, देन दूसरे नाइट से चेक आएगी, किंग जी सिक्स स्क्वायर पर जाएगा, then knight H four check, और किंग को फाइनली कहाँ जाना पड़ेगा, एच सिक्स स्क्वायर पर, रुक टेक्स ए एट, और अगले मूव में ये है चेकमेट की थ्रेट। इस चेकमेट से बचना लगभग लगभग नामुमकिन है। खैर अब मैं ज़रा गेम पर चलता हूँ, गेम पर ही देखते हैं। यहाँ खेला गया था नाइट एफ सेवन, किंग आया एच सेवन स्क्वायर पर, knight G five check, two fold repetition. पहली बार को लगा कि जाबो को भी शायद आइडिया नहीं लग रहा, शायद ये गेम ड्रॉ हो जाएगी। ना king H six, knight takes E six check, चलिए फाइनली किया गया, उस रास्ते पे चल पड़े हैं यहाँ white. King H seven square पर knight G five check, king H six, knight F six F five check, king आया जी सिक्स स्क्वायर पर, देन हुआ नाइट एच फोर चेक। चलिए वो सिचुएशन आ गई है जो भी थोड़ी देर पहले बोर्ड पर मैंने बनाई थी एक सब वेरिएशन के अंदर। किंग यहाँ गया एच सिक्स स्क्वायर पर, यहाँ रुक टेक्स एट किया जा सकता था, लेकिन बिल्कुल इंश्योर होके यहाँ Gergely Szabo ने पहले एक बार दोबारा चेक दी, knight F seven check, king H seven square पर knight G five check, king H six, rook takes eight. चलिए फाइनली लगभग दस मूव के सीक्वेंस, एक्स्ट्रा सीक्वेंस के बाद ये वो सिचुएशन आ चुकी है। अब <clears throat> अगले मूव में आपको यहाँ ये चेकमेटिंग थ्रेट नजर आ रही है। अब इस चेकमेट से बचने के लिए क्या कर सकते हैं? देखिए मेरे हिसाब से जी पॉन को ही आगे पुश किया जा सकता है। आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वीन से चेक दे लो, फ़र्क क्या पड़ेगा उससे, कुछ नहीं होना। चलिए क्वीन से एक बार चेक दे लेते हैं, क्वीन से चेक दे दिया, क्या कुछ नहीं होगा, मज़ा नहीं आएगा। यहाँ खेला गया जी सिक्स, इसके अलावा और कोई तरीका था भी नहीं। रुक जी एट, अगले मूव में फिर दोबारा वही चेकमेट की थ्रेट, लेकिन इसका सॉल्यूशन है, इसका सॉल्यूशन है नाइट टेक्स ई फाइव, यही खेला गया। लेकिन इस सब के बावजूद भी यहाँ जाबो ने रुक टेक्स जी सिक्स चेक किया। और फ्रेंड्स क्या आपको यकीन है कि ये चेकमेट हो जाएगी? अभी कुछ दिन पहले मैंने टू नाइट वेरिएशन के साथ चेकमेट की थी, उसमें सिर्फ एक एक्स्ट्रा पॉन ओपोनेंट के पास था, लेकिन यहाँ एक्स्ट्रा पॉन ही नहीं है। डिफेंस करने के लिए नाइट पर एक बिशप का भी सपोर्ट है, कुछ पॉन्स एक्स्ट्रा है भी। तो यहाँ खैर यहाँ इस मूव के बाद निकोडिम को रिजाइन करना पड़ेगा। फ्रेंड्स रेजिग्नेशन का रीज़न इतना ऑब्वियस नहीं है। नाइट टेक्स जी सिक्स अगर यहाँ से गेम आगे बढ़ेगी, लेकिन उसके बाद नाइट एफ फाइव चेक, और किंग के जाने के लिए जो स्क्वायर अवेलेबल हो सकते थे वो वाइट के नाइट ने कवर किए हैं। फ्रेंड्स बहुत शानदार गेम, उम्मीद है आप सभी लोगों को भी जरूर पसंद आई होगी। तो आप लोग वीडियो को लाइक, शेयर, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें। कमेंट सजेशंस का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.